Hello guys, welcome back to my channel sharing idea with Shilpa. आज मैं लेकर आई हूँ आप लोगों के लिए जयपुर का थर्ड व्लॉग। सबसे पहले हमने फर्स्ट डे चोखीधानी विज़िट करी, सेकंड डे हमने सारे मंदिर वगैरह विज़िट करे। अब थर्ड डे है जो हमने सोचा कि आज सारे फोर्ट विज़िट करते हैं, क्योंकि यहाँ के फोर्ट भी काफ़ी बड़े हैं। और आज देखिए, आज हम जा रहे हैं Amergarh fort. यहाँ का सबसे फेमस फोर्ट है राजस्थान का, और सबसे ज़्यादा सुंदर भी यही फोर्ट है और सबसे पॉपुलर भी यही है क्योंकि ये सबसे बड़ा है। और इस फोर्ट का जो रास्ता है वो भी काफ़ी सुंदर है, पूरा फोर्ट दिखता है यहाँ से और नीचे एक झील बनी हुई है। और अब हम जा रहे हैं इसके आमेरगढ़। सबसे पहले हमने स्टार्ट करा कि आमेरगढ़ को देख लेते हैं, उसके बाद हम jaigarh fort और nahargarh fort देखेंगे दोनों। अब हम आ चुके हैं Amergarh fort के अंदर। यहाँ पे हम मेरे हस्बैंड के जो फ्रेंड्स वगैरह ने बताया, यहाँ पे बिना गाइड के कोई फ़ायदा नहीं है फोर्ट घूमने का, क्योंकि कुछ भी समझ में नहीं आएगा, बस आप जस्ट बिल्डिंग्स वगैरह देख के आ जाएंगे। तो हमने यहाँ पे एक गाइड लिया था ताकि हमें सब कुछ बता सके कि क्या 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 हुआ था हिस्ट्री में।
भी आप यहाँ पर गांव की दासियाँ डांस करा करती थी, मतलब मनोरंजन के लिए बनाया गया था। इस फोर्ट को बनने में भी अब 137 ईयर लगी, 137 साल। 1590 में इसकी नींव रखी गई थी, 1727 में कंप्लीट हुआ था। तीन राजाओं ने मिलकर बनाया था। फर्स्ट थे राजा मान सिंह, सेकंड थे सवाई मान सिंह, थर्ड थे मिर्जा सिंह। इस फोर्ट को बनाने वाले भैया दो आर्किटेक्ट थे, मतलब कारीगर।
तो वो तीनों तो पहले मर गए होंगे बीच में ही।
हाँ वही तो तीन राजाओं ने मिलकर बनाया, तभी तो बताया ना आपको।
हाँ हाँ हाँ, अच्छा, कि वो बीच में कोई मर गया तो दूसरे ने शुरू करा।
फर्स्ट थे राजा मान सिंह, हाँ फर्स्ट थे राजा मान।
अच्छा
वो देख रहे हैं आप पेड़ों के बीच में वाइट, ये उसको बोलते हैं अकबरी मस्जिद।
हाँ हाँ
अकबर दिल्ली से निकला करते थे अजमेर के लिए, अपने बेटे सलीम की मन्नत मांगने के लिए। उस टाइम पे रास्ते में कोई मस्जिद नहीं थी, यहाँ पर
नाम है केसर बाग और यहाँ पे एक शो चलता है रात को, नाइट शो।
डेली 250 का वन पर्सन का टिकट होता है। आप देख रहे हो भैया येलो पिलर पे रिकॉर्डर लगा, तो देख रहे हो येलो पिलर पे रिकॉर्डर लग रहा है, उसमें अमिताभ बच्चन की भी आवाज़ रिकॉर्ड कर रखी है।
हाँ हाँ
अमिताभ बच्चन की आवाज़, एसी कूलर भी नहीं होती। आप ये देख रहे हो वाइट कलर की विंडो बनी हुई है,
हाँ हाँ हाँ।
हाँ,
विंडो के ऊपर सूती कपड़ा बांध दिया करते थे, सूती कपड़े के ऊपर पानी डाल दिया करते थे, बूंद बूंद रूम में पानी गिरता था, उसको बोलते थे नेचुरल। कोशिश करता था ना इन छेदों में से गर्म पानी गर्म तेल गिराया जाता, कोई दुश्मन पहले इसके अंदर ना जाए।
बाबू लेंगे, बाबू बाबू।
सबसे पुराना रास्ता है। इस रास्ते से पहले राजा रानियों को हाथी घोड़े बग्घियों पे ले जाया जाता। आज भी एलिफेंट।
अब ये देखिए हम ऊपर की तरफ, ये इसमें थोड़ी सी स्टेयर्स हैं, ऊपर की तरफ चढ़ाई सी करनी पड़ती है और इसका रास्ता एटलीस्ट 10-15 मिनट्स का है। तो अब ये देखिए हम ऊपर बिल्कुल मेन गेट पे पहुंच चुके हैं, जो आमेरगढ़ का मेन गेट है।
इस चौक को बोलते हैं जलेबी चौक। ये देख रहे हो भी आप, आमने सामने दो छतरियां बनी हुई है।
हाँ हाँ
यहाँ पर राजा खड़े होकर इस चौक में सैनिकों से परेड करवाया करते थे। जलेबी चौक के अंदर राजा वहाँ खड़े होते थे, सेना यहाँ खड़ी होती थी। और जिस गेट से आप आए उस गेट का नाम है सूरज पोल गेट। सूरज पोल गेट इसको इसलिए बोलते हैं क्योंकि इधर से सूरज उगता है, इसलिए इस गेट का नाम रख दिया सूरज पोल गेट। आप ये देख रहे हो सामने गेट, इस गेट का नाम है चांदपोल गेट।
हाँ
आप ये देख रहे हो ऊपर ड्रम रखा हुआ है, जैसे राजाओं के कोई भी गेस्ट आते ये अस्तबल बने हुए हैं, यहाँ पर घोड़े बांधे जाते थे।
हाँ हाँ
घोड़े काम आते थे भैया युद्ध में, एलिफेंट काम आते थे राजा रानियों को ऊपर लेके आने के लिए। और आप ये देख रहे हो सामने छोटे छोटे दरवाजे बने हुए हैं, ये देखो, ये भी हम मेन सेना के लिए रूम बनाए गए थे।
हाँ हाँ हाँ
जो राजाओं की मेन सेना होती थी वो यहाँ पर रुका करती थी। आज पब्लिक पैलेस हो गया, इसलिए भैया इनके अंदर अधीक्षकों के होमगार्ड के रूम बन गए। ये पहले मेन सेना के रूम थे, देख रहे हो ऊपर, ये सब मेन सेना के रूम थे।
हाँ हाँ हाँ
और आप ये देख रहे हो भैया सामने गेट, उस गेट का नाम है भैया सिंहपोल गेट।
हाँ
सिंहपोल गेट भैया उसको इसलिए बोलते हैं राजपूतों के नाम के आगे सिंह लगता है, इसलिए उस गेट का नाम रख दिया सिंहपोल गेट। उस पर देख रहे हो भैया आपको पेंटिंग दिख रहा है, वो ये नेचुरल कलर का पेंटिंग।
हाँ हाँ।
भैया नेचुरल कलर की खासियत होती है, इस पर जितना पानी गिरेगा और अच्छा गहरा दिखेगा।
पेंटिंग का है यार।
नेचुरल कलर की भी ये खासियत होती है।
अच्छा हाँ।
आइए अब थोड़ा सा इधर
आओ। हाँ बाबू चलो
तो बोलते भैया दीवाने आम। दीवाने आम भी आम पब्लिक के लिए बनाया गया था। इसके आगे बना हुआ भी दीवाने खास, जैसे राजा मानसिंह के कोई भी खास मेहमान आते थे उनके लिए बनाया गया था दीवाने। आइए मैम आप भी आ जाओ थोड़ा सा इधर। ये देख रहे हो आप, ये है ओल्ड सिटी, पुराना जयपुर। पिंक सिटी बाद में बसी थी, पहले यही था जयपुर। इस गांव के अंदर 365 टेम्पल बने हुए, 365 टेम्पल पुराने मंदिर, जो नए मंदिर बन गए वो अलग है। और मैंने बताया था आपको मीरा और कृष्ण का टेम्पल, वर्ल्ड में एक ही टेम्पल है मीरा और कृष्ण। ये देख रहे हो आप सामने, ये दिख रहा है ना?
ये वाला।
हाँ, ये है मीरा और कृष्ण का टेम्पल।
अच्छा।
दीदी वर्ल्ड में एक ही टेम्पल है मीरा और कृष्ण का। भैया राधा कृष्ण का आपने सब जगह देखा होगा, इसी गांव के अंदर बना हुआ है मीरा और कृष्ण का मंदिर।
हाँ
और आपने भूल भुलैया मूवी देखी है ना, उसका शूटिंग भी इसी मंदिर के अंदर हुआ था।
हाँ हाँ हाँ।
एक एलिफेंट पकड़ के सॉन्ग होता है ना, अक्षय कुमार डांस करता है, वो सामने इसी वो चौक दिख रहा है, वाइट गेट, वहाँ का ही है।
हम्म।
और आप ये देख रहे हो दीदी सामने, ये दिख रहा है ना येलो, ये है जोधा पैलेस।
हाँ।
यहाँ पर जोधा का जन्म हुआ था, उसके बाद में इस फोर्ट की नींव रखी गई थी 1590 में। पहले यही था पैलेस। इस पैलेस का रियल नेम है कदम पैलेस। और मैंने बताया था भी आपको 12 किलोमीटर में कि सेफ्टी वूल बना हुआ है, ये देखो पूरा गोलाई में बना हुआ है।
ये जो बन रहा है।
यहाँ ये सामने फोर्ट देख रहे हैं आप भैया, ये है jaigarh fort.
हाँ।
Jaigarh fort ये देख रहे हो सामने, हाँ, यहाँ पर भी एशिया की सबसे फोर्ट के अंदर, jaigarh fort के अंदर।
अच्छा, वो jaigarh fort है, तो इन्हीं की थी वो, मान सिंह जी की।
हाँ वही चीज़ बता रहा हूँ सर आपको, जयगढ़ शाही परिवार के अंडर में आ गया।
अच्छा।
आपने नाम सुना है दिया कुमारी का? हमारे सर राजस्थान में बीजेपी से सांसद है, उनके बेटे पद्मनाथ सिंह, वो 21 साल के। jaigarh fort और सिटी पैलेस की जो भी इनकम आती है वो शाही परिवार के पास जाती है।
हाँ अच्छा।
और ये फोर्ट देखना है, ये गवर्नमेंट के अंडर में आ गया।
हाँ
तो वो देख लो दीदी आप सामने फ्लैग, एक फर्स्ट फ्लैग लग रहा है, एक उसके ऊपर छोटा फ्लैग लग रहा है।
हाँ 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 हाँ।
मतलब सर राजा पद्मनाथ सिंह अभी
ये देखिए यहाँ पे एक बहुत ही फेमस माता का मंदिर भी है, तो ये बंद रहता है 12 to 4 o'clock के बीच में। पर आ चुके हैं। यहाँ पे टिकट है 100 रुपीज़ की। ये दीवाने आम है जहाँ पे आम जनता की जो सुनवाई होती थी राजा के सामने, और दीवाने खास वगैरह बना हुआ है जो मिरर वगैरह का बना हुआ है। इनमें काफ़ी अच्छी अच्छी आर्ट की हुई है और काफ़ी अच्छे बने हुए हैं ये अंदर से भी, और इतने सालों से इनको काफ़ी अच्छे से मेंटेन भी किया हुआ है। अब ये देखिए पूरा केसर बाग है, मैंने पहले भी दिखाया था। इस केसर बाग में एक शो चलता है रात को, नाइट शो लाइटनिंग का, तो उसकी टिकट वगैरह भी है। और जो केसर उगाने के लिए राजा ने ये बनवाया था, पर वहाँ पे केसर किसी वजह से, वेदर की वजह से, गर्म होने की वजह से वो उग नहीं सका, तो उसका नाम केसर बाग ही डल गया था।
दीवाने घास के ऐसे ही लग रहा फतेहपुर सिकरी वाला, अकबर वाला।
और ये देखिए अंदर आ गए हम दीवाने खास में, तो यहाँ पे सब में मिरर लगे हुए हैं अंदर दीवारों पे, तो ये भी काफ़ी सुंदर है। और यहाँ पे गार्डनिंग भी बहुत अच्छी है, आप देख सकते हैं बिल्कुल ग्रीनरी इतनी सुंदर है। और ये मुग़लों का शाही गार्डन माना जाता था। और अब मैंने आपको छोटी सी क्लिप ये jaigarh fort की भी दिखाई है, जो एशिया की सबसे बड़ी तोप रखी हुई है। ये देखिए बहुत ही बड़ी तोप है, इसको जैवन तोप नाम है इसका, जैवन। और इसको हिलाने के लिए भी कम से कम 4 हाथी तक का वेट चाहिए। तो ये ऐसे ही रखी हुई है। लोग टूरिस्ट वगैरह इसको देखने के लिए आते हैं। काफ़ी अच्छा था यहाँ पे।
अथर्व,
और ये भी ये तीनों जो फोर्ट हैं, jaigarh fort, Amergarh fort और nahargarh fort, तीनों आसपास ही हैं और काफ़ी अच्छे फोर्ट हैं तीनों।
Atharva, अथर्व इधर आ, देख देख चूहा।
तो आप ये देख सकते हैं। ये देखिए यहाँ पे अथर्व ने काफ़ी इंजॉय करा, क्योंकि आमेरगढ़ पे थोड़ा रश ज़्यादा था, यहाँ पे कम था। ये देखिए यहाँ पे भी काफ़ी अच्छी बाउंड्री बनाई हुई है गढ़ के हिसाब से। यहाँ पे सारी मिलिट्री रहती थी राजा की। और ये देखिए इस गढ़ से ही जो दुश्मन आते थे उस पर अटैक किया जाता था।
क्या?
तो ये उसके बाद ये jaigarh fort देखने के बाद हम चले गए थे nahargarh fort. nahargarh fort में मैं ज़्यादा वीडियो तो नहीं बना पाई, मैंने सिर्फ सनसेट की वीडियो बनाई है। यहाँ पे एक सनसेट पॉइंट है जो सबसे ज़्यादा फेमस है। अब हम आ चुके हैं मंदिर, गोविंद जी का टेम्पल आ चुके हैं हम। अब गोविंद जी के यहाँ पे हम क्यों कल हम यहाँ पे गए थे पर ये ओपन नहीं था मंदिर, तब तक बंद हो चुका था। तो हमने सोचा अब शाम को इवनिंग में होते हुए जाएंगे, क्योंकि शाम को 5 बजे ओपन होता है और 12 बजे सुबह के बंद हो जाता है। और ये देखिए बहुत ही सुंदर लगा हमें मंदिर। और ये जो गोविंद जी की यहाँ पे प्रतिमा रखी हुई है वो बहुत ही सुंदर है और बहुत ही सुंदर बना हुआ है ये मंदिर भी। तो ये काफ़ी फेमस है वहाँ का, तो आप ये भी जयपुर में जब जाएँ तो ज़रूर देखें इसको भी।
अब ये गोविंद जी का जो टेम्पल है वो हमारा लास्ट स्पॉट था देखने का। उसके बाद अब हम आ गए अपने होटल। आज हमने जो हमारे टॉप में होटल के टॉप रूफ पार्ट के एरिए में हमने डिनर किया है, वो भी ड्रॉट का ही है। जो मैंने नीचे का होटल दिखाया था उसी का ऊपर भी है हमारे होटल के, तो ये भी काफ़ी अच्छा था। ये देखिए एकदम कैंडल लाइट डिनर जैसी फील आ रही थी और काफ़ी अच्छा एनवायरनमेंट भी था यहाँ पे। और अथर्व इस टाइम पे सो गया था, तो हमने यहाँ पे डिनर किया। Dinner was very yummy. दोनों ही रेस्टोरेंट्स का खाना बहुत ही अच्छा था। अब नेक्स्ट डे हम जा रहे हैं चेकआउट के लिए। अब ये देखिए हम अपने लगेज वगैरह सब पैक कर लिया है और ये देखिए मेरे हस्बैंड जो है चेकआउट की सारी फॉर्मेलिटीज़ कंप्लीट कर रहे हैं। उसके बाद अब हम चेकआउट करने के बाद हम आ गए हैं वर्ल्ड ट्रेडिंग पार्क, जो यहाँ का सबसे फेमस मॉल है। और अथर्व यहाँ पे बहुत मज़ा आ रहा था अथर्व को खेलने में। और हम इसके अंदर ये देखिए यहाँ का जो फूड कोर्ट एरिया है वो पूरा डिज्नीलैंड की तरह बना हुआ है। बहुत ही सुंदर था ये पार्क भी, वर्ल्ड ट्रेडिंग पार्क। तो आप जब भी जाएं तो ये मॉल ज़रूर देखें, it's very famous here. और इसमें ये देखिए ये मैंने यहाँ से कुछ शॉपिंग भी करी है। यहाँ पे ऑक्सीडाइज ज्वेलरी भी काफ़ी अच्छी थी। नाम का एक ये पूरा ज्वेलरी कलेक्शन का एक काइंड ऑफ शॉप है, तो ये काफ़ी अच्छी लगी मुझे। और इनकी कलेक्शन बहुत है। इनकी एक एकता कॉस्मेटिक्स की भी है, ये देखिए इसमें हेयर बैंड्स वगैरह ये है सारा। तो फिर ये दोनों ही शॉप बहुत ही अच्छी हैं, इनके कलेक्शन भी बहुत अच्छी है और रेट्स भी काफ़ी रिजनेबल हैं। तो मैंने यहाँ से दोनों ही शॉप से कुछ ना कुछ लिया, तो मेरा काफ़ी अच्छा एक्सपीरियंस रहा दोनों ही शॉप।
ये रबमैन विद रिबन, ये 30।
और नॉर्मल लोगे तो वो 10 का मिल जाएगा आपको। 10 के भी है इस कंपनी से।
इस टाइप के आएंगे देखो।
जो चल रहे हैं ना तो।
अब मॉल से जाने के बाद अब हम आ गए अपने होटल अपना लगेज के लिए। और अब हम लगेज कैब बुक करने के बाद अब हम जाएंगे सीधा गांधीनगर के रेलवे स्टेशन पे वापस जाने के लिए। तो अगर आपको ये मेरा व्लॉग पसंद आया हो और हमारे जयपुर का पूरा ट्रिप पसंद आया हो तो प्लीज़ लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा प्लीज़। और मैं अब नेक्स्ट व्लॉग जयपुर की शॉपिंग का डालूँगी जो बहुत इंटरेस्टिंग होने वाला है। प्लीज़ उस वीडियो को भी ज़रूर देखिएगा और खूब सारा प्यार दीजिए।